हेलो दोस्तों, welcome back to Rainbowwhite channel और आपके साथ मैं हूं आलोक कुमार। आज हम लोग जो टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं वो है food safety related. Without food we never can't imagine our life, everyone knows. Food safety हम लोग कैसे मेंटेन करेंगे, ऐसा क्या-क्या स्टेप्स है जहां पे हम लोग को ज़्यादा केयर करना चाहिए, सब कुछ आज हम लोग जानेंगे यही वीडियो में। इस टॉपिक में अच्छे से डिस्कस करने से पहले मैं आपको एक छोटा सा डेफिनेशन देने का कोशिश करूंगा food का। Food basically any kinds of nutritious substance that animals or people eat or drink, or in case of plants they absorb to maintain growth and life. चलिए food का डेफिनेशन को थोड़ा सा हिंदी में बोलने का कोशिश करते हैं। Food एक ऐसा चीज़ है जिसके अंदर बहुत सारा न्यूट्रिशंस रहता है और जो हम लोग नहीं तो अलग-अलग किस्म का एनिमल्स खाते हैं नहीं तो पीते हैं, हम लोग का जो रेगुलर लाइफ का ग्रोथ होता है, जो एक्सपेक्टेंसी होता है, लाइफ लाइन होता है, उसको फॉलो अप करने के लिए। और दूसरा साइड में आप लोग अगर पकड़ेंगे जो प्लांट्स होता है, जो पेड़ पौधा होते हैं, वो लोग मिट्टी से यही सब न्यूट्रिशंस खींचता है अपना लाइफ को एक्सटेंड करने के लिए। आप लोग सब लोग जानते हैं कि without food we never can't survive, right? Food हम लोगों का health के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट एक रोल फॉलो अप करता है, ये तो हम लोग जानते ही हैं। लेकिन जो food हम लोग कंज्यूम करते हैं वो क्या हम लोगों का health के लिए सही है, सेफ है? तो आज हम लोग बात करेंगे पॉइंट वाइज, जिससे हम लोगों को आसान हो जाएगा याद रखने में कि क्या-क्या ऐसा ऐसा स्टेप्स है जो हम लोग फॉलो करेंगे तो एक food को हम लोग और भी सेफ रख सकते हैं। तो चलिए सीधा जाते हैं पॉइंट की ओर, क्योंकि टाइम वेस्ट करके कुछ फायदा नहीं। सबसे पहले जो पॉइंट आता है वो है पर्सनल हाइजीन। इसका मतलब है आपका खुद का पहनावा, इसका मतलब है पोशाक, क्लोथ्स, यूनिफॉर्म। जब आप किचन में एंट्री कर रहे हो, you make sure that whatever you are wearing that is perfectly tidy and clean. इस पर्सनल हाइजीन का कैटेगरी में बहुत सारा पॉइंट्स आता है जो कि हम लोगों को फॉलो करना चाहिए। कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं बोलने का कोशिश करूंगा जो कि आपको दिमाग में रहना चाहिए हर टाइम, कभी भी जब आप लोग food हैंडल कर रहे हो। जैसे कि proper hair cut, nail trimming, shaving properly, use clean and tidy uniform, cover your hair while you are entering in the kitchen, and some others like when you are touching some food, you have to make sure that your hand is properly clean and sanitized, and also not to forget to use gloves, hand gloves I am talking about. Next जो हमारे पास पॉइंट है वो है हैंड वॉश। आप लोग जानते हो विदाउट टचिंग हम लोग कुछ भी प्रिपेयर नहीं तो सर्व नहीं कर सकता है। तो फर्स्ट से जितना लास्ट तक स्टेप रहता है food बनाने का जो प्रोसेस है, लास्ट तक टू द कस्टमर टेबल और guest table, always we need to use our hand properly. हम लोग ज़्यादातर टाइम क्या करते हैं, कुछ भी जब प्रिपेयर करते हैं हम लोग भूल जाते हैं अच्छे से हमारा हाथ को वॉश करना, अच्छे से सैनिटाइज करना, क्योंकि आप लोग जानते हो कि हाथ के अंदर बहुत सारा बैक्टीरियाज रहता है और प्रॉपरली अगर सैनिटाइज नहीं किया जाता है हमारा हाथ, तो हमारा हाथ से बैक्टीरिया food में ट्रांसफ़र भी हो सकता है, जो कि अलग-अलग तरह का इलनेस नहीं तो सिकनेस हम लोगों का बॉडी में ग्रो कर सकता है।
नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है टाइप्स ऑफ हैजर्ड। जब हम लोग food safety के बारे में बात कर रहे हैं तो हम लोग को जानना चाहिए क्या-क्या वो कारण है जिससे food खराब होता है। बेसिकली तीन तरह का मेन हैजर्ड्स होता है जो कि food को खराब करने में, स्पॉइल करने में मदद करता है। वो है biological, chemical and physical hazard. तो बायोलॉजिकल हैजर्ड्स में आता है बैक्टीरिया, वायरसेस एंड पैरासाइट्स, और केमिकल हैजर्ड में आता है ऑल टाइप्स ऑफ केमिकल्स जो कि हम लोग किचन में यूज करते हैं। कैसे भी अगर कुछ भी केमिकल्स food के अंदर आ जाता है तो वो food को खराब कर सकता है। और फिजिकल हैजर्ड में आ सकता है ऐसा ही कुछ फॉरेन बॉडी, नहीं तो फॉरेन पार्टिकल्स जो कि food का कैरेक्टर के साथ मैच नहीं कर सकता, जैसे कि piece of hair, piece of broken knife और पील ऑफ चॉपिंग बोर्ड और एनी प्लास्टिक पीसेस, और there have lots of kinds. Next जो पॉइंट है वो है क्रॉस कंटामिनेशन, जिसके वजह से सबसे ज्यादा food poisoning होता है। Transferring of bacteria from one place to another is called cross contamination. और इस क्रॉस कंटामिनेशन को रोकने के लिए जब भी हम लोग कोई रॉ food नहीं तो कुक food कट कर रहे हैं तो डिफरेंट कलर का chopping board and knife use करना चाहिए। और दूसरा साइड में जब हम लोग कुछ भी रॉ food नहीं तो कुक food स्टोर करेंगे, मेक श्योर होना चाहिए कि अलग से सेपरेट कंटेनर में इसको स्टोर किया जा रहा है कि रॉ food से कोई भी ब्लड का ड्रिपिंग कुक food में आ नहीं जाए और इसमें क्रॉस कंटामिनेशन ना हो जाए, ऐसा हम लोग को मेक श्योर होना चाहिए। Make sure your food is not coming in danger zone temperature. Obviously you know what is the danger zone temperature, right? If you don't know, just have a look, I am mentioning here. Next जो पॉइंट है रीहीटिंग, जो कि एक्चुअली करना नहीं चाहिए, लेकिन कभी-कभी जब खाना बहुत ही ठंडा हो जाता है हम लोग को रीहीट करना पड़ता है, तो वही टाइम में जब आप रीहीट कर रहे हो कोई भी food को, आप मेक श्योर रहिए कि इसका temperature अबव 75 डिग्री सेंटीग्रेड पहुंचे। रीहीटिंग करने से बैक्टीरिया मर जाता है, बैक्टीरिया डिस्ट्रॉय हो जाता है, ये मैं भी एक्सेप्ट करता हूँ, लेकिन इसके अंदर कुछ-कुछ टॉक्सिन रिएक्शंस रह जाता है जो कि हम लोगों का health के लिए हानिकारक साबित हो भी सकता है। तो जितना आप रीहीटिंग का प्रोसेस को अवॉइड करेंगे वो उतना ही अच्छा होगा आपका health के लिए। तो आप ट्राई करिए खाना बनाने के तुरंत बाद उसको कंज्यूम करना कि वो ठंडा ना हो जाए और हम लोगों को नौबत ना आ जाए रीहीटिंग करने का। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है स्टोरेज, क्योंकि हम लोग कभी भी जब रॉ food नहीं तो कुक food स्टोर करते हैं, हम लोगों को मेक श्योर होना चाहिए कि वो food एक प्रॉपर कंटेनर में रखा गया है। और जब भी हम लोग कोई रॉ food स्टोर करेंगे, मेक श्योर कि वो बटम में रखे हैं और cook food always keep on top of the refrigerator. आप अगर कोई भी food रेफ्रिजरेटर नहीं तो freezer में अगर रख रहे हो तो आपको मेक श्योर होना चाहिए कि उसका temperature प्रॉपरली सेट किया हुआ है, उसका जो रेगुलेटर है प्रॉपर जगह में है। जैसे कि आप रेफ्रिजरेटर में कुछ भी अगर कुछ चीज़ रख रहे हो तो उसका temperature ऑलवेज बिलो 4 नहीं तो 5 के अंदर होना चाहिए। और freezer में अगर आप कोई भी सामान रख रहे हो तो उसका temperature always need to keep minus eighteen और अबव डिग्री सेंटीग्रेड। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है वेस्ट डिस्कार्ड। इसका मतलब ड्यूरिंग कुकिंग जो भी वेस्ट आता है हम लोग को मेक श्योर होना है कि वो प्रॉपरली डंप किया गया है।
जो भी डस्टबिन में वेस्टेज स्टोर किया जाता है उसका जो लीड होता है, उसका जो कवर होता है, टाइट फिट होना चाहिए। कुछ भी वेस्टेज को ज़्यादा देर तक स्टोर करके नहीं रखने का है, जल्दी से जल्दी उसको क्लियर कर देना चाहिए। तो दोस्तों आशा करते हैं कि जो जो इन्फॉर्मेशन, जो जो टॉपिक मैं यहाँ पे डिस्कस किया, आपको मदद करेगा एक अच्छा food standard मेंटेन करने में। अगर आपका कुछ भी क्वेरीज है, कुछ भी क्वेश्चंस है food safety related, you can let me know by comments. और लाइक और शेयर करना भी मत भूलिए, क्योंकि जो जो इन्फॉर्मेशन मैं यहाँ पे पास करता हूँ उससे हम लोगों का health को फर्क पड़ता है। तो चलिए मिलते हैं बहुत ही जल्द दूसरा कोई अलग सा टॉपिक लेके। तब तक खैरियत से रहिए, ठीक से रहिए। Take care, bye bye and see you.